नमस्कार, जय श्री होम्यो के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज प्लैटिना होम्योपैथी की इस मेडिसिन को पढ़ेंगे और जैसा कि इसका king pin symptom delusion help calling for है, इसके संबंध में बातें करेंगे। होम्योपैथिक दवाओं को चयन करने के लिए आवश्यक है कि रोगी के कथन में सार तत्व को ढूंढें, वही सार तत्व किंग पिन सिम्टम कहलाता है। जैसे अगर हम प्लाटिना को पढ़ें तो प्लाटिना का किंग पिन सिम्टम है डेल्यूजन हेल्प कॉलिंग फॉर। इसमें एक शब्द है डेल्यूजन, दूसरा हेल्प, तीसरा कॉलिंग और चौथा फॉर। डेल्यूजन का अर्थ है वहम, अर्थात जिसे हम सिर्फ महसूस करते हैं वह दिखाई नहीं देता, उसकी वास्तविकता नहीं है, पर वह वास्तविक की तरह है। ये है डेल्यूजन। लगता है, बुझाता है, महसूस होता है, प्रतीत होता है, आभास होता है। ये शब्द, ये वाक्य के पीछे जब ये इन शब्दों का प्रयोग होता है तो वे सभी डेल्यूजन के तहत आते हैं। आगे है हेल्प। हेल्प कहा जाता है कि जो कार्य आप स्वयं करते हैं उसमें जितनी क्षमता है आपकी, उसके करने के दौरान जब आप अपनी क्षमता का प्रयोग करने पर भी मंजिल प्राप्त नहीं करते, तब आपको सहायता की आवश्यकता पड़ती है।
यहाँ हेल्प का अर्थ भी इसी तरह से लिया गया है। कॉलिंग फॉर मांगना, मदद के लिए आग्रह करना, ये है कॉलिंग फॉर। यानी कि कोई सक्षम व्यक्ति किसी से मदद लेना पसंद नहीं करता क्योंकि वह सक्षम है, इफिशियंट है, कुशल है। जब वह यह समझता है कि वह अपने ज्ञान, सौंदर्य, प्रभाव, धन, शक्ति इत्यादि के बल पर अपनी समस्याओं को हल कर देगा, हल कर लेगा, परंतु जब उसे लगता है कि उसकी तरकीब काफ़ी नहीं है, अब काम चलने वाला नहीं है, तब वह मदद की गुहार लगाता है। यानी कि अपनी क्षमता का पूरा प्रयोग कर लेता है, अपने प्रभाव का पूरा प्रयोग कर लेता है, अपने ज्ञान का पूरा प्रयोग कर लेता है, अपनी शक्ति का आजमाइश कर लेता है, जहाँ धन से काम चलने वाला है उसका आजमाइश कर लेता है, और तब भी जब उसका काम नहीं बनता तब वह मदद की गुहार लगाता है। ये है डेल्यूजन हेल्प कॉलिंग फॉर। अब आते हैं प्लाटिना के संदर्भ में इसे देखते हैं, क्योंकि help delusion help calling for में मात्र और मात्र एक ही दवा है रेपर्टरी में। अब हम प्लाटिना को पढ़ते हैं तो प्लाटिना चूँकि सक्षम है, इसे रखा गया है डेल्यूजन वेल्थ ऑफ में। अब इसे इस बात का गौरव है, घमंड है कि वह धनी है। अब धन किस प्रकार का? तो धन से मतलब होता है, वेल्थ से मतलब है बड़ी मोल वाली चीज़, ऐसी चीज़ जो जिसका असर ज़्यादा है, यानी कि अच्छी चीज़ें उसके पास अधिक मात्रा में हैं, अच्छे गुण हैं उसके पास, खूबसूरती है, कामयाबी है इत्यादि। जैसे कोई कहता है ना कि मेरे पास प्रॉपर्टीज हैं, बंगला है, गाड़ी है, तुम्हारे पास क्या है? एक फिल्म में भी इस तरह के डायलॉग का इस्तेमाल किया गया है। अब आप देखेंगे कि इस डेल्यूजन वेल्थ ऑफ के पीछे कौन है, तो वह रूब्रिक है एगोटिज्म। एगोटिज्म का अर्थ मैं, मेरा, मेरे, मेरी, गुणवत्ता, उपकार, इससे संबद्ध है। जहाँ पर मैं का भरमार है, मैंने ऐसा किया, मैंने इसकी उसे उपकार किया, उसके लिए, समाज के लिए, व्यवस्था के लिए, मैंने किसका उपकार नहीं किया, ऐसा कहने वाला मैं से भरा होता है। यानी कि उसके सामने में जो व्यक्ति होता है, अगर वह सर्वोपरि है, सुपीरियर है, अगर वह उच्च दर्जे का है, तो निश्चित रूप से उसके सामने वाला निम्न दर्जे का होगा। तो एक रूब्रिक है delusion inferior people seem mentally and physically entering the house after a walk when, यानी कि वह व्यक्ति जब घूम फिरकर बाहर से घर आता है तो जब वह बाहर से घर आता है तो बताता है कि ये लोग जो है सामने वाला वो शारीरिक और मानसिक रूप से कमतर है, क्योंकि उसने अपने बूते पर चलकर बाहरी वातावरण को देखा है, बाहर वह घूम कर आया है।
जब वह अपने समाज घर में आता है, घर का मतलब यहाँ अपने लोगों के बीच आता है जहाँ वो पहले रहता था, तो जब वह उनके बीच आता है तो उसको कहता है कि क्या रहेगा यहाँ का आदमी, वह तो बाहर रहता है, देखो कितने मज़े में है, कितना ऐश कर रहा है। यानी कि यहाँ जो रह रहा है वह कमतर है और वह जो बाहर में कमाई करता है, बाहर दिखावा करता है, बाहर से आने के बाद वो तरह तरह की चीज़ें लाता है, यानी वो सर्वोपरि है, वो अच्छा है और यहाँ वाला खराब है, ऐसा कहता है। यानी डेल्यूजन इंफीरियर पीपल सीम। अब इस तरह का उदाहरण एक और देता है, कहता है कि यहाँ जो डॉक्टर हैं इस एरिया में अच्छे डॉक्टर तो हैं नहीं, जो हैं वो क्या बताऊं मैं, डॉक्टर साहब आपसे भी तो बहुत फ़ायदा लोगों को मिलता नहीं होगा, कोई बड़े नाम वाला कोई डॉक्टर है आपके नज़र में तो उनका नाम बताइए, मैं उन्हीं से दिखाऊंगा। यानी कि सामने वाले को वो कमतर आंकता है और उसकी नज़र में वह जो है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। Delusion alone being world alone in the, यानी कि वह अकेला है सारे संसार में, उसके जैसा कोई और नहीं है, सारे शहर में उसके जैसा कोई नहीं है, वह जो है वह बड़ा खास है, उसके जैसा कोई है ही नहीं। तो इस वजह से ही इसे एक्सक्लूसिव टू इस रूब्रिक में भी रखा गया है। एक्सक्लूसिव टू का अर्थ समझने के लिए एक शब्द है जरा हटके, यानी कि वह व्यक्ति अन्य सामान्य व्यक्तियों से भिन्न होता है, उसका पहनावा ओढ़ावा, उसका चाल चलन, उसके बोली व्यवहार सभी अन्य लोगों से, सामान्य लोगों से हटके होता है। जैसे अब हम इसका एक प्रायोगिक रूप देखते हैं डेल्यूजन हेल्प कॉलिंग फॉर का।
आपके क्लिनिक में जैसे कोई रोगी आता है और ये कहता है कि मुझे सर्दी लग गई या सर्दी जुकाम लग गया है और मैंने काढ़ा बनाकर पिया, कई घरेलू नुस्खे भी मैंने किए, पर छूट नहीं रहा। अब मेरे पास, अब मेरे बस की ये बातें हैं नहीं, कोई दवा हो तो दे दीजिए। और ये बातें भी वो बड़े डिक्टेटोरियल अंदाज में कहता है, वो हावी होकर कहता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे, जब उनसे पूछेंगे कि क्या आपने जो काढ़ा पिया या जो आपने जो कुछ भी तरकीब लगाई, क्या आप उसके विषय में आपको कोई ज्ञान है, आप कोई आयुर्वेद का कोई बात पढ़ रखे हैं या कोई नुस्खा जो आपने जानते हैं कि इसके बारे में कहीं कोई पढ़ाई की है, तो बोले कि ऐसा कुछ बात नहीं है, मैं जानता हूँ इन बातों को, मैंने इसे आजमाया हुआ है। यानी ऑब्जेक्टिव रीजनेबल की तरह वह जानकार है, वह ज्ञानी है, जो बातें दूसरे लोग नहीं जानते उन सब को वह जानता है, ऐसा है। ये उसका ईगोटिज्म है, ये वो डोमिने डोमिनेशन है उसका, वो डोमिनेट करता है। अब इन्हीं बातों को महिलाओं में से कुछ रुब्रिक्स को देखते हैं, इसमें से देखते हैं कि प्लाटिना का क्या रोल है। तो डॉक्टर एलन अपने नोटबुक में लिखते हैं कि प्लाटिना की जो रोगनी है उसके गर्भाशय में मरोड़ के साथ दर्द होता है और उसके जो गुप्तांग होते हैं वे बड़े ही संवेदनशील, सेंसिटिव होते हैं। यहाँ तक कि उनके जो यूट्रस हैं उसमें उसके अंदरूनी हिस्से में खुजली होती है और उनके वेजाइनल पोर्शन में भी खुजली होती है, यानी योनि में भी खुजली होती है। तो इस तरह की बातें अगर किसी महिला को है तो सामान्य बातें हैं कि वह डॉक्टर से आकर इसे नहीं कहेंगी। और ख़ास तौर पे ऐसी महिलाएँ जो अपने को कुछ समझती हैं, जो प्लेटिना के स्वभाव की हैं, जिन्हें ये लगता है कि ये सामाजिक स्तर में कहने लायक बातें नहीं हैं, तो वो इन बातों को नहीं कहेंगी। और ऐसे में वो बोलती हैं कि मैंने इससे पहले आ, कुछ नुस्खा अपनाया, गर्म पानी से वाश किया या जो भी घरेलू उपचार है मैंने किया, अब नहीं हो पा रहा है। तो डॉक्टर साहब जब नहीं हुआ तो बोली कि अब तो डॉक्टर साहब से मिलना पड़ेगा, तो अब आप हमको इसके लिए कोई दवा बता दीजिए, दवा दे दीजिए। तो ऐसे हालत में भी वह इसी रूप में बात करेगी। एक दूसरा उदाहरण और लेते हैं जो प्लैटिना से संबद्ध है कि प्लैटिना के रोगी को प्रायः रोगिणी को मासिक धर्म बहुत जल्दी जल्दी चौदह दिन पंद्रह दिन में ही फिर से आ जाता है और आ तो जाता है परंतु रहता बहुत लंबे समय तक है और बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्लीडिंग होता है। तो ऐसा बहुत घिनौना होता है, थक्केदार होता है। तो ये बातें जो हैं प्लैटिना की, ये तो उसके एलन साहब ने नोटबुक में लिख रखा है, परंतु ऐसी बातों में भी वो जो डॉक्टर के पास आते हैं तो सहज भाव में नहीं कहती। इसके लिए भी वो पहले घरेलू तरकीब का इस्तेमाल करती हैं और जब थक हार जाती हैं तब डॉक्टर से संपर्क करती हैं। इसी प्रकार से प्लैटिना की एक और महत्वपूर्ण रूब्रिक है, वो है निम्फोमानिया। निम्फ कहते हैं परी को और मानिया एक प्रवृत्ति है। तो निम्फ का अर्थ हुआ परी जो नवयौवना है और कामुकता उसमें भरी पड़ी है। प्लाटिना की रोगी बहुत अधिक कामुक प्रवृत्ति की होती हैं। इसका मूल कारण जैसा कि ऊपर बताया जा चुका है कि प्लाटिना के रोगी रोगिणी के गर्भाशय और योनि में खुजली होता है और इस खुजली के वजह से उसकी कामुकता बढ़ जाती है और अहंकारी मनोदशा के कारण भी वो अत्यंत कामुक होती हैं, वो जो चाहती हैं वही करती हैं।
तो ऐसी चीज़ें उन्हें निम्फोमानिया के तहत रखा जाता है इन्हीं गुणों के वजह से। अब हम इसको दूसरे रूप में पढ़ते हैं कि निम्फोमानिया का अर्थ हुआ कि ऐसी चीज़ें जो हमें आनंदित करती हैं और हम लगातार उसी अवस्था में बने रहना चाहते हैं, तो वह निम्फोमानिया की श्रेणी में उन्हें रखा जाता है। जैसे कोई व्यक्ति जो कार्ड खेलता है, ताश खेलता है या शतरंज खेलता है, तो उस समय उसका भोजन, पानी, खाना पीना कुछ भी अच्छा उसे नहीं लगता, और जब उसे कोई बुलाने जाता है तो वो उससे झिड़क लेता है कि जाओ बाद में खाएंगे, बाद में ये काम करेंगे। महत्वपूर्ण कार्य को भी वह छोड़ देता है। तो ये सारे उस आनंद को पाने के लिए करता है जिसका वो आदी हो चुका है और उसी में उसका मन लगा रहता है। तो हम निम्फोमानिया को इस तरह से भी समझ सकते हैं और अपने क्लिनिक में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।